हेलो गाइज, वेलकम टू फर्स्ट इंडिया फिल्म में, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया जैस्वाइज वेल वक्त हो गया है सिनिमा की दुनिया से जुड़ी दस बड़ी खबरों का सारा अलिखान से ब्रेक अप करने के बाद साथ फेरे लेंगे कार्तिकारियन कार्तिकारियन ने हाल ही में ट्विटर अकाउंट पर हैश्टैक आस्क कार्तिक सेशन रखा जिसमें एक यूजर ने अभिनेता से उनकी शादी को लेकर सवाल किया इस सवाल का जवाब देते हुए कार्तिक ने कहा है कि एलिजिबल से टेकन तो करवाओ फिर मैरिज की बात करेंगे एलिजिबल में सिंगल ही रह जाओगा कार्तिकारियन के इस जवाब के बाद अभिनेता के फैन्स को ये बात पता चल गए है कि वो एकदम सिंगल है शाहिद कपूर संग औन स्क्रीन रोमैंस करेंगी नोरा फते ही बताया जा रहा है कि शाहिद कपूर और नोरा फते ही जल्दी एक प्रोजेक्ट में साथ नजर आने वाले हैं ये इसलिए है क्योंकि दोनों स्टार्स के बीच एक बात कॉमन है और वो है डांस दोनों ही अपने अपने डांस को लेकर चर्चा में रहते हैं नोरा और शाहिद ने एक इवेंट में साथ में परफॉर्म किया जिसके बाद दोनों ने एक दूसरे को इंस्सेग्राम पर फॉलो करना शुरू कर दिया है सल्मान खान को नहीं मिली जान से मारने की धमकी सल्मान खान के पिता सलीम खान को हाल ही में धमकी भरा खत मिला था जिसमें सलीम और सल्मान को सिद्धू मुसेवाला की तरह जान से मारने की धमकी दी गई थी लेकिन पोलिस को दिये बयान में सलमार ने किसी भी धमकी से इंकार किया है के आरके ने फिर उड़ाए अक्षे खुमार की खिल्ली उड़ाई है ट्विटर पर के यार्के ने कमल हासन की विक्रम की सोमवार को भी हाउसपुल चलने के लिए तारीफ की जागके अक्षे कुमार के समराच पृत्वी राज के खराप प्रदर्शन पर कटाक्ष किया उन्होंने लिखा है कि फिल्म विक्रम तमिल में आज सोमवार को भी हाउसपुल चल रहे है फिल्म समराच पृत्वी राज पूरी तरह से खत्म हो चुकी है गुटका किंग श्री श्री अक्षी बाला महराच जी को बधाई हो जहीर इक्बाल संग शादी पर बोली सुनाक्षी सिना संग अपने रिश्टे को इंस्सेग्राम पर ओफिशल बनाए जाने के बाद से ही अफवाओ का दौर शुरू हो गया है वहीं इस सब के बीच सुनाक्षी सिना का रियक्शन आया है अभीनेत्री ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर मज़ेदार वीडियो पोस्ट कर अपनी शादी की खबरों पर चुपी तोड़ी है सुनाक्षी द्वारा साजहा किये गए इस वीडियो में अभीनेत्री एक कमरे में बैठी गहरी सोच में नजर आ रही है वहीं वीडियो के क्लिप पर लिखा हुआ है मी टू मीडिया क्यों हाथ धोकर मेरी शादी करना चाते हो ले मीडिया जिसके बाद वो शारुक के फेमस डायलोग को लिप सिंग करते हुए नजर आती है उसमें वो कहती है कि अच्छा लगता है मुझे बहुत मता आता है वहीं वीडियो के कैप्शिन में अभिनेतरी ने लिखा है प्रपोजल, रोका, मेहंदी, संगीत सब फिक्स कर ही लिया है तो कृपिया मुझे भी बता दे ये लड़का कभी शेप में नहीं आ सकता बॉडी शेमिंग करने वाले को अरजुन कपूर ने दिया करारा जवाब हाली में अभिनेता ने सोशल मेडिया पर एक तस्वीर शेयर की जिसमें वो मोमोस खाते हुए दिखाए दे रहे है अपनी इस फोटो के लिए उन्हें बॉडी शेमिंग का सामना करना पड़ा जिसके बाद उन्होंने ट्रोल्स को करारा जवाब दिया है अभिनेता की सपोर्ट में उनकी गर्फरेंड मलाइका अरोरा ने भी पोस्ट शेयर किया है अरजुन कपूर की इस तरह को फैंस जहां पसंद कर रहे है वही ट्रोल्स उन्हें पहले के बढ़े वजन का याद दिला कर कटाक्ष कर रहे है ट्रोलर ने अरजुन के फोटो पर कॉमेंट किया ये लड़का कभी भी शेप में नहीं आ सकता ये एक अमीर लड़का है जिसकी कोई मान सिकता नहीं है ऐसे में अरजुन कपूर ने पहले उस कॉमेंट का जवाब दिया फिर उसका स्क्रीन शॉट लेकर अपनी इंस्टग्राम स्टोरी पर भी शेयर करते हुए अपना जवाब लिखा शिल्पा शेटी ने खुद को दिया ये बेश कीमती तौफा बॉलिवूड अक्ट्रेस शिल्पा शेटी आज अपना 47 वा जनम दिन मना रही है शिल्पा शेटी ने अपने ही जनम दिन पर खुद को एक लगशरी वैनिटी वैन गिफ्ट की है उनकी इसी Vanity Van की तस्वीरे सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है शिलपाशक्ती से जुड़े एक सूस्र ने खुलासा किया कि उन्होंने खुद को बिलकुल नई Vanity Van गिफ्ट की है जिसमें एक छोटा किचिन, हैर वाश स्टेशन और सबसे महत्वपूर्ण एक योगा डेक है फिटनेस उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और वो ये सुनिश्चिस करना चाहती है कि जब वो चल रही हो तब भी वो अपनी Vanity Van में आराम से योगा का अभ्यास कर सके सल्मान खान के फिल्म में शारुक खान की होगी धासू एंट्री सल्मान खान पिछले कई दिनों से लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं उनकी most awaited film Tiger 3 और कभी इज कभी दिवाली से जुड़े अपडेट हर रोज सामने आते रहते हैं अब जानकारी आ रहे है कि सल्मान खान की फिल्म टाइगर 3 में बॉलिवुड के किंग और उनके अच्छे दोस्त शारुक खान फिल्म में क्याम्यो करने वाले हैं शारुक खान पर शत्रगन सिनहाने लगाए गंभीर आरोग बॉलिवुड सुपरस्टार शारुक खान भी ते दिनों अपने बेटे आर्यन के बहुचरचित क्रूस ड्रक्स मामली को लेकर काफी सुर्ख्यों में रहे हाला कि नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्योरो द्वारा दायर की गई चार्चित से आर्यन खान का नाम हटा दिया गया एनसीबी ने उन्हें क्लीन चित दे दी इसी केस से जोड़े शत्रगन सिना ने अपना एक बयान जारी किया है उन्होंने ये जाहिर किया है कि उस वक्त उन्होंने शारुक खान की मदद करनी चाही और मदद का हाथ भी आगे बढ़ाया लेकिन शारुक खान ने मेरी मदद नहीं ली उन्होंने तो ठैंक यू बोलना तक जरूरी नहीं समझा खुदा हाफिस चैप्टर 2 का ट्रेलर हुआ आउट इस दिन रिलीज होगी विद्यूत जामवाल के फिल्म विद्यूत जामवाल के फिल्म खुदा हाफिस चैप्टर 2 अगनी परिक्षा का ट्रेलर आउट हो गया है इसमें विद्यूत जामबाल और शिवालिका का अलग अंदाज नजर आया है ट्रेलर में दोनों एक बच्ची को गोद लेते हैं जिसका अफरंड कर लिया जाता है बता दे कि खुदा हाफिस चैप्टर टू अगनी परिक्षा विद्यूत जामबाल की 2020 के फिल्म खुदा हाफिस का सीक्वल है जो डिजनी प्लस होट स्टार वर रिलीज हुई थी तो दोस्तों ये थी हमारी सिनिमा से जुड़ी दस बड़ी खबरे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूले सिनिमा से जुड़ी लीटिस्ट अपडेट जाने के लिए फर्स्ट इंडिया फिल्मी को जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले